हेलो दोस्तों, welcome to complete Node JS production setup series और ये इस सीरीज का फोर्थ पार्ट है। तो अगर आपने इस सीरीज के पहले के पार्ट नहीं देखे तो आप मेरे चैनल पे आके यहाँ पे node JS production setup नाम का जो प्लेलिस्ट है उसे एक्सेस कर सकते हो और बाकी के वीडियोस देख सकते हो। तो चलिए अभी चलते हैं वीएस कोड के अंदर। तो देखिए आज की इस वीडियो के अंदर हम husky को सेटअप करने वाले हैं और पिछले वीडियो के अंदर हमने git and github को सेटअप किया था। इस वीडियो के अंदर हम husky को सेटअप करेंगे। देखिए husky क्या है, husky बेसिकली GitHub hook की यूटिलिटी है और इसकी हेल्प से हम बहुत ही गिटहब के रिलेटेड काम कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं कोई कमिट करता हूँ तो उसके पहले मैं यहाँ पे कुछ चेक्स लगा सकता हूँ। जैसे कि मेरी अगर गिट के अंदर कमिट हो तो उससे पहले जब मेरा डेटा यानी कि मेरा कोड स्टेजिंग एरिया में हो तो उससे पहले मेरा जो कोड है वो फॉर्मेट हो जाना चाहिए, या फिर मेरे कोड के अंदर कोई एरर है तो वो यहाँ पे डिटेक्ट होके मुझे पहले से ही दिखा देना चाहिए। जिससे क्या होगा कि अगर मेरे कोड के अंदर कोई एरर है और वो डिटेक्ट हो रही है तो वो वैसे का वैसा कोड पूरा गिटहब के ऊपर पुश ना हो जाए और मेरे को पहले से ही पता चल जाए कि हाँ भाई यहाँ पे प्रॉब्लम है तो इसे मुझे फिक्स करना है। तो चलिए यहाँ पे husky को सेटअप करते हैं। तो यहाँ पे आ चुका हूँ मैं अपने टर्मिनल के अंदर और यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक कमांड रन करना है जो कि है npm i husky and इसके साथ आपको एक और पैकेज डालना है जो कि है लिंट डैश स्टेज। तो यहाँ पे जो दोनों हमारे पैकेजेस है वो हमारे as a dev dependency install हो चुके हैं और इसको अभी हमें क्या करना है, ये जो हमारा husky है उसको इनिशियलाइज करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे सिंपली आपको टाइप करना है npx husky init and simply यहाँ पे एंटर प्रेस कर देना है। अब जैसे ही आप ये कमांड का एंटर प्रेस करोगे तो यहाँ पे साइड बार पे आपको एक फोल्डर क्रिएट होके मिलेगा जो कि है डॉट husky और यही वो इंपॉर्टेंट फोल्डर है जो कि हमें गिटहब के साथ हुक्स के रिलेटेड काम करने में हेल्प करता है। और अभी आप यहाँ पे देखोगे कि इसके अंदर हमें एक फाइल मिली है जो कि है प्री कमिट और गाइस यही वो इंपॉर्टेंट फाइल है जिसका हम यूज करने वाले हैं, जिससे आगे आने वाले वीडियो में आपको पता चलेगा कि कैसे इस हुक का यूज करके हम यहाँ पे डिटेक्ट करेंगे कि कहाँ पे यहाँ पे फॉर्मेटिंग के इश्यूज है और कहाँ पे मेरे कोड के अंदर एरर्स है। और अगर वहाँ पे एरर होगी तो ये जो husky है वो हमें वहीं पे रोक लेगा और हमारी कमिट सक्सेसफुल नहीं होगी और फिर जब हम वो सॉल्व करेंगे तभी हमारी कमिट यहाँ पे सक्सेसफुल होने वाली है। तो चलिए इसे अभी टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने एक कमांड दिया हुआ है जो कि npm test, तो इसे हम यूज करने वाले हैं। तो सिंपली अभी आपको क्या करना होगा, यहाँ पे पैकेट डॉट जेसन के अंदर एक टेस्ट स्क्रिप्ट बना दे जिससे हम यहाँ पे husky टेस्ट कर पाए। तो यहाँ पे मैं टेस्ट करता हूँ और यहाँ पे एक फाइल रन करेंगे node test dot J S and then यहाँ पे इसे कॉमा लगा देना है। फिर यहाँ पे मैं एक फाइल क्रिएट करता हूँ जो कि होगी टेस्ट डॉट जे एस एंड यहाँ पे हम कुछ टाइप करते हैं जैसे कि console dot log this is test script. और यहाँ पे फिर इतना हो जाने के बाद यहाँ पे अभी हमने कुछ पैकेजेस को डाला है तो इसके लिए हमें यहाँ पे एक डॉट गिट इग्नोर भी बनानी होगी। तो यहाँ पे मैं डॉट गिट इग्नोर बना देता हूँ और यहाँ पे हम टाइप करेंगे डॉट नोड मॉड्यूल्स। तो यहाँ पे मुझे नोड मॉड्यूल्स को अवॉइड करना है because हम ये जो पैकेजेस है उसको कभी भी अपने गिटहब के अंदर स्टोर नहीं करते because ये इजीली रिक्रिएट हो जाते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे अभी हम एक कमिट करने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ गिट एड डॉट और यहाँ पे ये जो कमिट होगी उसका हम मैसेज देंगे। तो इसका मैसेज हमारा क्या है कि husky setup एंड then यहाँ पे इसे एंटर कर देना है। अभी आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मुझे एक मैसेज मिल रहा है जो कि है दिस इज टेस्ट स्क्रिप्ट, और यही एक्चुअली में हमारा husky का काम है इस प्री कमिट हुक का। देखिए हमारी ये जो कमिट है वो सक्सेसफुल हुई उससे पहले ही, यानी कि प्री कमिट हमारा ये जो पूरा टेस्ट डॉट जे एस के अंदर कोड था वो रन हो चुका है और हमारा ये जो husky का सेटअप है वो भी एग्जैक्टली काम कर रहा है। अभी आप सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे एक पैकेज डलवाया था जो कि उसका नाम था लिंट स्टेज, तो इस पैकेज का भी हम यूज करने वाले हैं, लेकिन वो आगे आने वाले वीडियोस के अंदर देखेंगे कि हम इसको कहाँ पे यूज करेंगे और एक्चुअली क्यों यूज करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम टाइपस्क्रिप्ट सेटअप करेंगे और आई होप कि आपको ये जो husky का सेटअप है वो समझ में आ चुका होगा और अभी आपके माइंड के अंदर क्लियर होगा कि एक्चुअली वो husky हम यूज क्यों करते हैं और हमारे प्रोजेक्ट के अंदर ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है। और अभी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम टाइपस्क्रिप्ट को सेटअप करेंगे एंड then उसके बाद जो आने वाले दो वीडियोज है उसके अंदर एक्चुअली में आपको ये जो लिंट स्टेज है उसका भी फायदा यहाँ पे आपको पता चलने वाला है कि एक्चुअली ये कहाँ पे यूज होगा। तो बस इस वीडियो को यही स्टॉप करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy coding.